हेलो friends, आज के इस video में हम भारत में राजनीतिक प्रक्रिया, जो कि बीए political science hons के second semester के जो Student हैं उनका एक सब्जेक्ट है, तो उसके लिए ये बुक है भारत में राजनीतिक प्रक्रिया। इसका आज हम review dekhenge। Friends, ये सब्जेक्ट बहुत सारे इग्नू के स्टूडेंट्स के पास भी है और दूसरे भी जो भी स्टूडेंट्स हैं जो अदर यूनिवर्सिटी से आते हैं या जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए इस सब्जेक्ट को पढ़ना चाहते हैं, उस उनके लिए ये जो बुक है वो काफ़ी यूज़फुल होने वाली है, जिस कारण से मैं आज इसका review लेकर आया हूँ। तो प्लीज़ friends, इस video को एंड तक देखना ताकि आप समझ सको कि आपको ये बुक खरीदनी चाहिए या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो friends, भारत में राजनीतिक प्रक्रिया political process in India की सब्जेक्ट के लिए ये बुक बनाई गई है। आप यहाँ इसको देख सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके विषयानुक्रम की, यानी कि कंटेंट की, कि इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट दिए गए हैं। आइए थोड़ा सा इसे जूम कर लेते हैं। अगर हम इस बुक के कंटेंट की बात करें तो इसमें सबसे पहला चैप्टर है समकालीन भारत में राजनीतिक प्रक्रिया का। इसको लेकर क्या मुद्दे हैं, क्या चुनौती है, इसके बारे में इसमें बात की गई है। इसके अलावा जो इसका दूसरा चैप्टर है वो है राजनीतिक दल और दलीय प्रणाली। इसके बाद इसका तीसरा चैप्टर है निर्वाचन आयोग एवं चुनाव सुधार। इसका चौथा चैप्टर है भारत में मतदान व्यवहार के निर्धारक तत्वों, जो तत्व हैं जैसे कि वर्ग, जाति, जेंडर और धर्म, इससे रिलेटेड ये चैप्टर है। इसके बाद इसका जो पांचवा चैप्टर है वो है क्षेत्रीय आकांक्षाओं को लेके अलगाव की राजनीति और समायोजन। इसका अगला चैप्टर है धर्म और राजनीति, अल्पसंख्यक एवं बहुसंख्यक सांप्रदायिकता, मतलब सांप्रदायिकता को लेकर, कम्युनलिज्म को लेकर इसका छठा चैप्टर है। इसके बाद जो सातवां चैप्टर है वो है भारत में धर्मनिरपेक्षता, उसके क्या सिद्धांत हैं, क्या व्यवहार है। आठवां जो चैप्टर है वो है जाति, वर्ग और पितृसत्ता को लेकर। इसका जो नौवां चैप्टर है वो है भारतीय राजनीति और जाति, मतलब भारतीय राजनीति में जाति किस तरह से शामिल हुई है। इसके बाद जो इसका दसवां चैप्टर है वो है सकारात्मक कार्यवाही की नीतियाँ, जाति और वर्ग। इसका जो ग्यारहवां चैप्टर है वो है सकारात्मक कार्यवाही व महिलाएं। friends, सकारात्मक कार्यवाही यानी कि अफर्मेटिव एक्शन, तो इससे रिलेटेड ये दोनों चैप्टर्स हैं। इसके बाद इसका बारहवां चैप्टर है भारतीय लोकतांत्रिक विकासात्मक राज्य और कल्याणकारी शासन।
इसके बाद इसका जो तेरहवां चैप्टर है और ये लास्ट चैप्टर है इसका, ये है भारतीय राज्य का दमनकारी स्वरूप। फ्रेंड्स, अगर हम political process in India के सब्जेक्ट की बात करें तो आप अपने सिलेबस के हिसाब से इसमें चैप्टर्स को पढ़ेंगे। जहाँ तक मुझे याद है तो लास्ट ईयर जब मैंने बच्चों को पढ़ाया था तो जो ये तेरहवां चैप्टर था वो इतना इम्पोर्टेंट नहीं था आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो आप इसको नहीं भी पढ़ सकते हैं। ज़रूर नहीं कि आप सारे ही चैप्टर्स को पढ़ें, बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा इसके सारे जो चैप्टर्स हैं वो आपकी कॉमन अंडरस्टैंडिंग के लिए काफ़ी अच्छे हैं, तो आप सभी को पढ़ सकते हैं अपनी एक अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए। बाकी सिलेबस के हिसाब से आप उन्हीं चैप्टर्स को पढ़ें जो कि इसमें दिए गए हैं, अपने सिलेबस से एक बार इसे मैच कर लेना। अब कुछ ज़रूरी बातें कर लेते हैं। तो पहली बात ये कि इस बुक का जो साइज़ है वो बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, ये बुक काफ़ी मोटी भी नहीं है, आप इसे देख सकते हैं, इसका साइज़ कुछ ख़ास बड़ा नहीं है। बाकी अगर हम बात करें कि क्या ये बुक आपको ख़रीदनी चाहिए या नहीं, तो देखिए दोस्तों, इस बुक से रिलेटेड जो आपके सिलेबस हैं उससे रिलेटेड कुछ चैप्टर्स मैंने ऑलरेडी पढ़ा दिए हैं। आप प्लेलिस्ट में जाकर, मैं आपको प्लेलिस्ट दे दूंगा एंड स्क्रीन में, आप वहां से उन चैप्टर्स को पढ़ सकते हैं। उसमें वही बातें लिखी हैं जो इसमें लिखी हैं और कुछ अच्छे से मैंने वहाँ पर नोट्स बनाए हैं। तो अगर आपको बस एग्ज़ाम पास करना है तो आप उन नोट्स के ज़रिए भी एग्ज़ाम को पास कर सकते हैं, अच्छे नंबर स्कोर कर सकते हैं। बट अगर आप चाहते हैं कि नहीं, मेरे पास एक बुक ही होनी चाहिए ताकि मैं बुक से पूरा का पूरा सारी बातें पढ़ सकूं, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ये बुक आपको ख़रीदनी चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि भारत में जो राजनीतिक व्यवस्था है, अगर आप उसे समझना चाहते हैं तो ये बुक आपके लिए काफ़ी यूज़फुल है। इसके जो शब्द हैं वो ज़्यादा हार्ड नहीं हैं, इसके जो शब्द हैं वो ज़्यादा हार्ड नहीं हैं, तो ये बुक आपको काफ़ी आसानी से समझ में आ जाएगी। इस बुक में कई सारे बड़े ऑथर्स के आर्ग्यूमेंट्स को शामिल किया गया है जो कि आपके लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। तो आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए ये बुक काफ़ी यूज़फुल है, अगर आप चाहें तो आप इसको ख़रीद सकते हैं। फ्रेंड्स, ये जो रिव्यू मैं कर रहा हूँ वो मैं पढ़ने के बाद ही कर रहा हूँ इस बुक को, तो आप ये मत सोचिए कि बस मैंने ऐसे ही रिव्यू कर दिया है। तो I hope आप मेरी बात समझ रहे होंगे। अगर हम बात करें कि इस बुक, ये बुक आपको कहाँ से मिल सकती है, तो देखिए फ्रेंड्स, आजकल इस बुक की ज़्यादा प्रिंटिंग नहीं हो रही है, इसलिए नॉर्मली आपको ये बुक स्टोर पर नहीं मिलेगी। तो आप इसे ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। आप फ्लिपकार्ट, अमेज़ोन पे आप डालिए इस बुक का नाम, ऑलरेडी आ जाएगा, आप वहाँ से इस बुक को आसानी से परचेज़ कर सकते हैं। इस बुक का प्राइस वैसे क्योंकि इसकी डिमांड थोड़ी ज़्यादा है और इसकी प्रिंटिंग नहीं है, इसलिए ये, ये जो बुक है वो ढाई सौ से ऊपर की मिल रही है। बाकी इसका जो रेट है वो तो यहाँ पर दो सौ साठ ही लिखा हुआ है।
तो I hope friends आप मेरी बात समझ रहे होंगे और ये कोई कंपलसरी नहीं है कि आपको एग्ज़ाम में पास होने के लिए ये बुक खरीदनी ही पड़ेगी, ये बिल्कुल भी कंपलसरी नहीं है। आप अगर चाहें तो मेरे नोट्स जो मैंने वीडियो में पढ़ाए हैं आप उन नोट्स से अपनी तैयारी कर सकते हैं। डी एस एल की भी थोड़ी सी रीडिंग की हेल्प ले सकते हैं अगर आप बुक को नहीं खरीदना चाहते हैं तो। तो ये कोई कंपलसरी नहीं है कि आपको पास होने के लिए बुक खरीदनी ही पड़ेगी, बट हाँ खरीद लीजिए, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप खरीद भी सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। Thank you.